नमस्कार, मैं हूं सुरेश फौजदार और आप देख रहे हैं rajasthan Tak. आज बात कर रहे हैं कांग्रेस पार्टी की। आज भरतपुर संभाग मुख्यालय भरतपुर से कांग्रेस पार्टी ने कांग्रेस सदस्यता डिजिटल अभियान शुरू किया है। हालांकि यह अभियान डिजिटल और ऑफलाइन दोनों तरीके से चल रहा है और भरतपुर संभाग मुख्यालय पर इस अभियान का आरंभ किया गया, जिसमें प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा, पीडब्ल्यूडी मंत्री भजनलाल जाटव सहित कई विधायक और मंत्रियों ने इस प्रोग्राम में शिरकत की और कार्यकर्ताओं को मनाने की कोशिश की। इस पूरे प्रोग्राम पर अगर गौर किया जाए तो उसका उद्देश्य सिर्फ इतना ही है, क्योंकि कांग्रेस सरकार को यह पता चल गया है कि अगले वर्ष विधानसभा के चुनाव होने हैं और हमसे, हमारी सरकार से हमारे पार्टी के कार्यकर्ता नाराज़ हैं, रुष्ट हुए हुए हैं। इसलिए रूठे कार्यकर्ताओं को मनाने की जद्दोजहद में कांग्रेस पार्टी जुट गई है। हालांकि इस समय संबोधन जब किया गया, कार्यकर्ता को संबोधित किया गया, तो गोविंद सिंह डोटासरा ने ये कहा कि कांग्रेस के कार्यकर्ता ही प्रमुख हैं, महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के बगैर कांग्रेस हमारी सत्ता नहीं बना सकती थी। जो भी विधायक चुनकर आते हैं या जो भी सरकार हमारी बनती है कांग्रेस की, वो सिर्फ हमारे कार्यकर्ताओं के बदौलत ही बनती है। अब सवाल ये उठता है कि आपको तीन वर्ष से ज़्यादा का समय सत्ता में हो गया और कांग्रेस आपकी पार्टी के कार्यकर्ता ही अब तक आपसे नाराज़ रहे हैं, क्योंकि कार्यकर्ताओं का हमेशा ये आरोप रहा है कि सरकार हमारी नहीं सुनती, हम पार्टी के लिए मेहनत करते हैं, खून पसीना बहाते हैं, चुनाव के टाइम हम याद आते हैं, चुनाव जाने के बाद जब सत्ता में आप आ जाते हो तो हमें दरकिनार कर दिया जाता है, हमारे काम नहीं होते, हमारी सुनवाई नहीं होती। लेकिन सरकार को पता चल गया, इसलिए अब इन रूठे कार्यकर्ताओं को मनाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन ये कार्यकर्ता कार्यकर्ताओं को पार्टी या सत्ता क्या मना पाएगी या नहीं मना पाएगी, वो अलग विषय है। लेकिन जब पीडब्ल्यूडी मंत्री भजनलाल जाटव ने संबोधन शुरू किया तो कार्यकर्ताओं ने आवाज़ देना शुरू किया कि मंत्री जी भाषण पीछे दीजिएगा, पहले भरतपुर जिले की सड़कों का तो सुधार कर दीजिए। और इस बात को लेकर मंत्री भजनलाल जाटव को शर्मिंदगी का एहसास भी हुआ था। अब वो शर्मिंदगी का एहसास जो हुआ वो कितना कारगर सिद्ध होगा नहीं होगा वो एक अलग विषय है। लेकिन इस पूरे प्रकरण में एक चीज़ तो ज़रूर देखने को मिली कि गोविंद सिंह डोटासरा का जो कहना था कि भरतपुर संभाग मुख्यालय महत्वपूर्ण है सत्ता बनाने में, क्योंकि सबसे ज़्यादा विधायक भरतपुर संभाग ने दिए हैं और जिसकी बदौलत हमारी सरकार, हमारी पार्टी सत्ता में आई है। और ख़ासकर गोविंद सिंह डोटासरा ने भरतपुर महाराजा विश्वेंद्र सिंह जो कैबिनेट मंत्री हैं सरकार में, उनका काफ़ी गुणगान किया। गुणगान करने के पीछे कई कारण बताए जा रहे हैं, लेकिन एक प्रमुख कारण ये भी है क्योंकि सरकार को, कांग्रेस पार्टी को, सत्ता को यह लगता है कि महाराजा के बिना भरतपुर संभाग में टिकना बड़ा मुश्किल है और महाराजा चाहेंगे तो ही हमारी सत्ता आ पाएगी, क्योंकि भरतपुर संभाग मुख्यालय से खासकर भरतपुर में सात विधानसभा सीटें हैं और यहाँ अगर हमको अपने ज़्यादा विधायक बनाने हैं तो महाराजा का आशीर्वाद तो लेना ही पड़ेगा। इसलिए गोविंद सिंह डोटासरा ने भरे मंच से कार्यकर्ता को ये कहा कि भरतपुर महाराजा विश्वेंद्र सिंह ऐसे व्यक्तित्व हैं जिनकी बात कोई ठुकरा नहीं सकता। जितने भी आज सरकार में जितने भी मंत्रालय हैं, सभी मंत्रालयों के वो ऊपर हैं, ऐसा कोई मंत्री नहीं जो उनकी बात नहीं माने, मुख्यमंत्री भी उनकी बात मानता है, यहाँ तक कि सोनिया गांधी भी उनकी बात को नहीं ठुकरा सकती। कहीं ना कहीं कांग्रेसी कार्यकर्ताओं को, रूठे कार्यकर्ताओं को मनाने की जद्दोजहद है। वहीं इनको लगता है कि महाराजा विश्वेंद्र सिंह को दरकिनार नहीं किया जा सकता। दरकिनार करने का मतलब है आपको हर जाना, आपको नुकसान भुगतना पड़ सकता है। अब गोविंद सिंह डोटासरा का, इन नेताओं का ये भी दावा है कि हम इस अभियान के तहत बावन लाख कांग्रेस के नए कार्यकर्ता बनाने जा रहे हैं, जिसका उद्देश्य है जो आगामी लोकसभा चुनाव है उसको केंद्र से बीजेपी सरकार को जड़ से उखाड़ फेंकना है। अरे बीजेपी सरकार को आपको उखाड़ फेंकना है, लेकिन हाल ही में जो पांच राज्यों में चुनाव हुए हैं, खासकर उत्तर प्रदेश की बात करें, कांग्रेस की सिर्फ दो ही सीट पर काबिज हो सकी थी। चारों पांचों राज्यों में आपका सुपड़ा साफ हो गया था। ऐसा क्यों हुआ? लोग ये भी बताते हैं कि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो कांग्रेस पार्टी है उसकी नीति और रीति में बदलाव नहीं आया है। कांग्रेस के जो कार्यकर्ता थे उनको कोई फ़ायदा नहीं मिला। सत्ता में जाने के बाद आप उन कार्यकर्ताओं को भूल जाते हो जिनकी बदौलत आप सत्ता में आते हो। जितने भी आज राजस्थान सरकार में नियुक्तियां की गई हैं, बोर्ड के चेयरमैन बनाए गए हैं, उनमें सिर्फ विधायकों को या जो ज़्यादा वजूददार लोग हैं उनको तवज्जो दी गई है। जो ज़मीन पर मेहनत करता है, खून पसीना बहाता है, जो कार्यकर्ता कांग्रेस का है उसको तवज्जो दी नहीं गई है, उसको दरकिनार किया गया है। इसलिए कार्यकर्ता हमेशा कांग्रेस से नाराज़ रहता है। कांग्रेस को कार्यकर्ता उस समय याद आते हैं जब चुनाव आते हैं, उसके बाद कांग्रेस कार्यकर्ताओं को सत्ता भूल जाती है, जिसका परिणाम इनको भुगतना भी पड़ता है। अब देखने वाली बात ये होगी कि कार्यकर्ताओं को कोई आप मना पाते हो, क्योंकि कुछ टाइम पहले अनीता भदेल का एक बयान आया था कि कांग्रेस कार्यकर्ता के काम इसलिए नहीं होते क्योंकि वो उसमें पैसे खा जाते हैं, ट्रांसफ़र कराते हैं, पैसे खा जाते हैं। लेकिन जब गोविंद सिंह डोटासरा से पूछा तो उन्होंने कहा ये बात मैंने नहीं सुनी, इस तरह का बयान मैंने आज तक नहीं सुना।
कार्यक्रम के बाद जो कार्यकर्ता, कांग्रेसी कार्यकर्ता जो सम्मेलन में आए थे, उनसे जो बात की गई वो नाराज़ ही नजर आए। उनका कहना था कि ये सब एक दिखावा चल रहा है, क्योंकि कांग्रेस के नेता को भी पता है कि आप कार्यकर्ताओं को तवज्जो नहीं दोगे और कार्यकर्ताओं को भी पता है कि आप हमें तवज्जो तो नहीं दोगे, इसलिए हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपने बुलाए हम चले आए। और नेताओं को भी पता है कि कार्यकर्ता हैं, ये जाएंगे कहाँ, इनको तो रहना कांग्रेस पार्टी में ही है, इसलिए सदस्य बनो और हमारे लिए काम करो। वहीं संजय निरुपम जो पूरे राजस्थान के इलेक्शन के पीआरओ बनाए गए हैं, सदस्यता अभियान इलेक्शन के पीआरओ हैं, उनका उनका भी ये कहना था कि जो मार्केटिंग आज हो रही है वो कांग्रेस की बहुत कमज़ोर है मार्केटिंग, बीजेपी की बहुत स्ट्रॉन्ग मार्केटिंग है जिसका मुकाबला हम नहीं कर सकते हैं। कहीं ना कहीं इनको लगता है कि बीजेपी के जो कार्यकर्ता हैं वो मजबूत हैं और मजबूती के साथ काम करते हैं, हमारे कार्यकर्ता मजबूत नहीं हो पा रहे हैं, ना हमसे जुड़ पा रहे हैं। एक दुख भी है इन लोगों को। लेकिन कांग्रेसी कार्यकर्ता आखिर इन, इनको कब तक जिता करके भेजेंगे, क्योंकि जब आप सत्ता में आ जाते हो तो आप उनका ख्याल क्यों नहीं रखते हो। ये कार्यकर्ताओं की हमेशा नाराज़गी सामने आई। sachin pilot ने भी बार बार यही सरकार पर आरोप लगाया है, अपनी सरकार से ये मांग की है कि जिन कांग्रेस कार्यकर्ताओं की बदौलत हम सत्ता में आए हैं, जिन्होंने खून पसीना हमारी सत्ता को लाने के लिए बहाया है, उनको उनका अधिकार मिलना चाहिए, उनकी सुनवाई होनी चाहिए और कार्यकर्ताओं को अधिकार मिलना ही चाहिए। लेकिन शायद sachin pilot की इस मांग की सुनवाई भी सरकार नहीं कर रही है, ना ही उनकी पार्टी के आला नेता कर रहे हैं। अब समय ये है कि दो अगले वर्ष विधानसभा के चुनाव होने हैं। कांग्रेसी कार्यकर्ता कितना इनको सपोर्ट करेंगे, नेता कितना सपोर्ट करेंगे। कांग्रेस कार्यकर्ताओं का ये भी आरोप है कि आप अपने लोगों को, अपने विधायकों को, उनको तवज्जो देते हैं, कांग्रेस कार्यकर्ताओं को भूल जाते हैं। अब देखने वाली बात ये होगी कि सत्तारूढ़ कांग्रेस पार्टी अपने कार्यकर्ताओं को मनाने में क्या सफल होती है।